बिहार टीईटी 2017 केस की सुनवाई फिर टली है और अब ये सुनवाई 21 अक्टूबर 2019 को पटना हाई कोर्ट में निर्धारित हुई है। आपको बता दें कि पिछले दिनों 16 अक्टूबर को इस केस को कैरी फॉरवर्ड करके इसकी सुनवाई 16 अक्टूबर निर्धारित की गई थी, पर फिर से 14 अक्टूबर को एकाएक केस की तारीख फिर 21 अक्टूबर तक के लिए कैरी फॉरवर्ड कर दी गई। इस कैरी फॉरवर्ड के खेल से अभ्यर्थी परेशान हैं। स्टेट 2019 पीड़ित अभ्यर्थियों का केस जल्द हुआ और जल्द केस में फैसला आ गया, पर 2017 पीड़ित अभ्यर्थियों का केस 2017 से 2019 हो गए और केस में फैसला न आने से अभ्यर्थी आहत हैं। आखिर यह विलंब क्यों हो रहा है और इस विलंब के पीछे कौन है, इन सब पर आज हम चर्चा करेंगे। साथ में आपको बताएंगे कि किसके कारण इस केस की ऐसी दुर्दशा हुई। आपको जैसा कि पता है कि भ्रम और भ्रांति के द्वारा वाइटनर मुद्दे को और अंक मुद्दे को एक करके केस किया गया और केस डिसमिस हुआ। डिसमिस होने से पहले इस केस को 9 महीना तक रिजर्व रखा गया जानबूझकर। शायद ये भ्रांति नाम का शख्स बोर्ड का दलाल था और इसने दलाली खाकर अभ्यर्थियों के साथ बहुत धोखा किया। वाइटनर मुद्दे का केस जिस तरह से डिसमिस हुआ, उसके बाद अभ्यर्थियों पर ये गाज बन के गिरा, जिस कारण से आज अभ्यर्थी 2017 बिहार टीईटी केस में इस तरह से सफ़र कर रहे हैं। भ्रांति नामक इस शख्स ने अभ्यर्थियों के ज़िंदगी के साथ खेला और भगवान ऐसे शख्स को माफ़ नहीं करेगा। वाइटनर मुद्दे का केस इसने पटना हाई कोर्ट में किया और उसे ज़बरदस्ती अंक मुद्दे के केस से जोड़ दिया, जिसके बाद पटना हाई कोर्ट में केस डिसमिस हुआ और जिस डिसमिस केस के कारण आज अभ्यर्थियों को ये बड़ी परेशानी झेलनी पड़ रही है। इस केस को बारीकी से देखने वाले अभ्यर्थियों को ये पता होगा कि भ्रांति नामक इस शख्स ने अभ्यर्थियों के ज़िंदगी के साथ कैसे खेला। पहले गांधी मैदान में बुलाकर अभ्यर्थियों से पैसा ठगा और उसके बाद वाइटनर मुद्दे का केस और अंक मुद्दे का केस एक दिखाकर पटना हाई कोर्ट में किया और फिर केस डिसमिस हुआ। उससे पहले हमारे इक्कीस इक्कीस एक सी डब्ल्यू जे सी इक्कीस इक्कीस एक केस में जजमेंट को भी उसने झूठ करार दिया और हमने अभ्यर्थियों से अपील की कि आइए 1 अप्रैल 2019 के जजमेंट के बाद बीएसईबी बोर्ड का घेराव करके अपना रिजल्ट अपने नाम कर ले, पर इसने अभ्यर्थियों को भड़का के रोके रखा और कहा कि हमारे केस का फैसला आएगा और हम जीतेंगे, नीरज कुमार वर्सेस बिहार सरकार केस के फैसले के पीछे नहीं जाए। और अभ्यर्थी ऐसे चालबाज लोगों की बातों में आकर के आंदोलन को कमज़ोर कर गए और जिसका खामियाजा आज अभ्यर्थी खुद भुगत रहे हैं। 2017 बिहार टीईटी केस में SHIKSHA SUDHAR रोजगार ने पिछले 2 साल से जो कार्य किया है उसके अलावा अगर किसी ने कोई बड़ा कार्य किया हो तो आप बताएं। SHIKSHA SUDHAR रोजगार ने 17 केस को बहुत ईमानदारी के साथ लड़ा है और एक जजमेंट भी लाया है। उस जजमेंट के आधार पर आज पटना हाई कोर्ट में अवमानना का केस चल रहा है, दायर है। पर जिस तरह से अशोक भ्रांति ने जो केस किया था और केस जिस तरह का खिचड़ी था जिससे केस डिसमिस हुआ, उसका असर 2017 बिहार टीईटी के सभी केसों पर पड़ा और अभ्यर्थी अभी भी आहत हैं और पैसा ठगने के बाद ये गायब हो गया। अब ना इसका वीडियो आता है ना ऑडियो आता है। ठग की राजनीति थी इसकी। पर 2017 बिहार टीईटी पीड़ित SHIKSHA SUDHAR रोजगार से एक उम्मीद लगाए बैठे हैं और जिस उम्मीद के लिए हम भी तत्पर हैं। पर पटना हाई कोर्ट में केस कैरी फॉरवर्ड हो रहा है। 16 अक्टूबर की तिथि थी, पर अब 21 अक्टूबर की सुनवाई की बात की जा रही है। ऐसे में आपके स्क्रीन पर आप देख सकते हैं केस का डिटेल है। 14 अक्टूबर 2019 को एक्शन डेट लिखा हुआ है। 16 को तारीख थी, पर दो दिन पहले ही पटना हाई कोर्ट ने इस केस में कैरी फॉरवर्ड करके केस को 21 अक्टूबर 2019 को लिस्टिंग पे डाल दिया है। ऐसी स्थिति में सुनवाई अब 21 अक्टूबर को होने की संभावना है। अशोक भ्रांति ने जिस तरह का गंदा खेल खेला अभ्यर्थियों की ज़िंदगी के साथ, आज इसी का खामियाजा है कि कैरी फॉरवर्ड होने पर भी हम आगे नहीं बढ़ पा रहे हैं। आपको बता दें कि पिछले दिनों अंक मुद्दे का एक केस पटना हाई कोर्ट में डिसमिस हुआ है और अनिल कुमार उपाध्याय माननीय जज ने ये कहा कि हम मोहित शाह के फैसले के विरुद्ध नहीं जा सकते हैं। ऐसी स्थिति में 2017 बिहार टीईटी पीड़ित अभ्यर्थियों की राह मुश्किल थी। पर आपको एक और ज़रूरी बात बता दें कि अवमानना का केस है हमारा और अनिल कुमार उपाध्याय के जजमेंट पर मोहित कुमार शाह ने जजमेंट दिया है और उसी के आधार पर हमने हक मांगा था बीएसईबी बोर्ड से। आप सोचे कि अनिल कुमार उपाध्याय का जजमेंट और उसी जजमेंट के आधार पर मोहित शाह ने जजमेंट दिया। ऐसे में हमारा केस कहीं से खारिज होने वाला नहीं है। दो बड़े जजों की खंडपीठ का जजमेंट है हमारा और 2017 बिहार टीईटी पीड़ित अभ्यर्थियों को हम ये आश्वासन देना चाहेंगे कि घबराए नहीं, आपके केस में जीत मिलेगी। जज साहब भी ये समझते हैं कि इस केस में वो निगेटिव फैसला नहीं दे सकते हैं, इसलिए कैरी फॉरवर्ड करके केस को आगे बढ़ा रहे हैं। अगर निगेटिव फैसला देने की चाह होती तो इस केस को पहले ही सुनकर डिसमिस कर दिया जाता। पर अनिल कुमार उपाध्याय का खुद का जजमेंट जो 2016 दक्षता परीक्षा में दिया गया था और उसी के आधार पर मोहित शाह ने 2017 बिहार टीईटी में अंक देने की बात कहकर जजमेंट दिया और उसी जजमेंट के आधार पर हम लोग अवमानना का केस अब लड़ रहे हैं। पर जिस तरह से दो केस डिसमिस हुए और उसके बाद एक और अंक मुद्दे का केस डिसमिस हुआ, इससे अब इस केस की राह थोड़ी मुश्किल है, पर नामुमकिन नहीं है। जल्द ही पटना हाईकोर्ट में इस केस की सुनवाई होगी, हम ऐसी आशा करते हैं। और हम 2017 बिहार टीईटी पीड़ित अभ्यर्थियों को ये कहेंगे कि हम लगातार वकील के संपर्क में हैं और हम जल्द से जल्द सुनवाई करने के लिए भी दबाव डाल रहे हैं। ऐसे में 21 अक्टूबर 2019 को सुनवाई होने की संभावना है। आज संध्या चार बजे वकील से हमारी मुलाकात है और इस संबंध में चर्चा होगी। बिहार टीईटी 2017 पीड़ित अभ्यर्थी घबराए नहीं, SHIKSHA SUDHAR रोजगार उनके साथ है और इस केस में जीत के लिए हम हर संभव प्रयास करेंगे। 2017 बिहार टीईटी पीड़ित अभ्यर्थियों को ये जानना चाहिए कि अशोक भ्रांति नामक शख्स ने वाइटनर मुद्दे का केस और अंक मुद्दे का केस एक कर दिया और इस केस की सुनवाई के बाद पटना हाई कोर्ट ने केस को डिसमिस किया। इसी आधार पर पिछले दिनों अंक मुद्दे का एक केस डिसमिस किया गया और अनिल कुमार उपाध्याय ने कहा कि हम मोहित शाह के खिलाफ नहीं जा सकते, पर हमने जो केस किया है वो जजमेंट के आधार पर केस किया है और मोहित शाह ने ही जजमेंट दिया है। ऐसे में अनिल कुमार उपाध्याय अगर उस केस की सुनवाई में उस केस को गौर से देखेंगे तो वो समझेंगे कि ये जजमेंट है और ये भी मोहित शाह का ही जजमेंट है, तो कैसे वो उनके खिलाफ जाएंगे। इसलिए अभ्यर्थी घबराए नहीं। केस संख्या सी डब्ल्यू जे सी इक्कीस इक्कीस एक में एक अप्रैल 2019 को जो जजमेंट आया था, उसी जजमेंट के आधार पर हमने अवमानना का केस किया और जीत हमारी पक्की है। भ्रम और भ्रांति ने गंदी राजनीति करके आप सभी को बरगलाया, आप आंदोलन में नहीं पहुंचे, जिस कारण से आपको हक नहीं मिला। अगर उसी वक्त बड़ा आंदोलन होता सत्रह पीड़ित अभ्यर्थियों का, तो आज आप बहाली प्रक्रिया में शामिल होते नजर आते। अब जैसा कि विलंब हो रहा है तो अभ्यर्थी असमंजस में है, पर हम आपको बता दें कि ये विलंब आपके लिए मीठी खीर साबित होगी। देर है अंधेर नहीं है। जैसे स्टेट पीड़ित अभ्यर्थियों को हक मिल रहा है, N I O S D L Ed पीड़ित अभ्यर्थियों के पक्ष में भी पॉजिटिव न्यूज़ आ रहे हैं। ऐसे में सत्रह पीड़ित अभ्यर्थियों के लिए भी जल्द ही सुखद समाचार आएगा। हम तत्पर हैं, SHIKSHA SUDHAR रोजगार तत्पर है और जल्द ही इस पर बड़ा फैसला आएगा। 21 अक्टूबर 2019 को पटना हाई कोर्ट में सुनवाई हो, इसके लिए हम लिखित अपील कर रहे हैं कि बहाली प्रक्रिया शुरू हो गई है और अब हमें इंसाफ मिलना चाहिए। पिछले दिनों ओबीसी, एससी, एसटी बहुत सारे अभ्यर्थियों ने कैटेगरी सुधार के लिए आवेदन दिया था और पटना हाई कोर्ट में केस जीत हासिल की और उसके बाद कैटेगरी में सुधार करके दोबारा संशोधित रिजल्ट जारी किया गया। अब 2017 अंक पीड़ित अभ्यर्थियों को भी ये हक मिलेगा। पर आपको जैसा कि हमने पहले बताया कि अशोक भ्रांति नामक शख्स ने आप पीड़ित अभ्यर्थियों के साथ बड़ा मजाक किया, पैसे की राजनीति की और पीड़ित अभ्यर्थियों के साथ जो गंदा खेल खेला, इसलिए इस केस में इतना विलंब हुआ है।
अब SHIKSHA SUDHAR रोजगार इस केस को सही तरीके से ले जाने के लिए लगातार वकील के संपर्क में है और घबराए नहीं, 21 अक्टूबर 2019 की सुनवाई को देख लें। और कहा जाता है कि जो होता है अच्छे के लिए होता है, सब्र का फल मीठा होता है। इसी मीठे फल की चाह में हम लगातार तत्पर इस काम को ज़ोर शोर से कर रहे हैं और जल्द ही सुनवाई के बाद पक्ष में फैसला आने की उम्मीद करते हैं। SHIKSHA SUDHAR रोजगार हर कदम आपके साथ, बने रहिए हमारे साथ। और 21 अक्टूबर को सुनवाई हो, इसके लिए हम भरसक प्रयास कर रहे हैं। जो अभ्यर्थी हमारे साथ नए जुड़े हैं उनको भी ये सांत्वना देंगे कि आगे हम लड़ाई को मजबूत कर रहे हैं, घबराए नहीं। शिक्षा में सुधार हो, सभी के पास रोज़गार हो।